स्वागत और अभिनंदन। आज इस वीडियो के सौजन्य से हम आपको बताएंगे कि हृदय से जुड़ी हुई जितनी प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी ठीक हो जाएंगी। भले ही आपको बीपी की शिकायत हो, शुगर की शिकायत हो, या फिर आपके हृदय में संकुचन पैदा हो रहा हो जिसकी वजह से लोग स्टेंट डलवाते हैं, बाईपास सर्जरी कराते हैं, एक बार इस उदराद उदुम्बरादि पेय का सेवन जरूर करें। श्वास संबंधित जिसे दिक्कतें हैं वो भी ले सकते हैं। जिनको शरीर में कहीं दिक्कत है, सूजन है, फेफड़ों में इन्फेक्शन है, वो सब लोग भी इस पेय पदार्थ को उदुम्बरादि पेय का प्रयोग कर सकते हैं। सावधानी पूर्वक विधि को सुनिएगा। चरक संहिता में यह वर्णित विधि है, इसका आप लाभ ले सकते हैं। ठीक है, नोट करिए। सबसे पहले गूलर की छाल 50 ग्राम, बरगद की छाल 50 ग्राम, अर्जुन की छाल 50 ग्राम, पलाश पलाश की छाल 50 ग्राम, खैर की छाल 50 ग्राम, रोहिड़ा की छाल 50 ग्राम। इसमें जितनी छालें मिल जाएं उतने से भी आप काम चला सकते हैं, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। पुराने से पुराने श्वास रोग, हृदय रोग, कफ बनना, जी मिचलाना, फेफड़ों में भारीपन रहना, घबराहट रहना, बेचैनी रहना, शरीर के किसी भी आंतरिक हिस्से में सूजन होना, इन सब में वो लाभकारी होगा। लीवर में भी, किडनी में भी अगर स्वेलिंग है तो वो भी दूर हो जाएगी। गर्भाशय में सूजन है, मूत्रांग में सूजन है, योनि में सूजन है, वो भी आपकी दूर हो जाएगी। कमर दर्द इत्यादि। और मासिक धर्म को भी सुचारू चलाने के लिए आप इस उदुम्बरादि पेय का प्रयोग कर सकते हैं। इतनी औषधियाँ आपको लेने के पश्चात इनको कूट लीजिए इमाम दस्ते से, मिक्सी से चूर्ण नहीं बनाना है, कूट लीजिए। जौकुट कहते हैं इसके लिए आयुर्वेद की भाषा में, कर लीजिए। और करने के बाद एक डिब्बे में संभाल के रख लें। उसके पश्चात 10 ग्राम की मात्रा में ये चूर्ण आप 10 से 20 ग्राम की मात्रा में, अगर आप 45 साल से ऊपर हैं तो 10 से 15 ग्राम और 20 ग्राम तक ले सकते हैं एक बार में, कम से कम 10 ग्राम। और 40 साल से पीछे हैं, 45 से नीचे हैं तो 10 ग्राम चलेगा। ये आपकी बीमारी को ध्यान में रख के, आपकी उम्र को ध्यान में रख के, वेट को ध्यान में रख करके इसकी मात्रा का अनुपान बनाया जाता है। ठीक है ना, कितना लेना है कितना नहीं, तो आप समझ ही गए होंगे। फिर इसको 2 गिलास पानी में इसको खौलाइए, भिगो के रख दें शाम के समय में, और सुबह के लिए उस पानी को, उस दवा को खौलाइए। खौलाने के बाद में जब आधा गिलास रह जाए तो इसको कपड़े से छान के रख लो।
और उसके पश्चात छानने के बाद में जो निकलेगा आपका उदुम्बरादि पेय तैयार हो गया। इसमें त्रिकुटा डाल दो दो चुटकी। त्रिकुटा क्या होता है? काली मिर्च, सौंठ और छोटी पीपलें, इनका पाउडर को कहते हैं त्रिकुट, त्रिकुटा। दो चुटकी, एक चुटकी ये, दूसरी चुटकी ये, इसको मिला दीजिए और रख दीजिए इसका मुंह ढक करके। जब हल्का गर्म रह जाए, हल्का सा गर्माहट रह जाए, तो इसमें एक चम्मच ओरिजिनल शहद मिला करके सुबह को लैट्रिन जाने से या तो पहले या फिर लैट्रिन जाने के पंद्रह मिनट बाद या फिर नाश्ता करने के पंद्रह मिनट बाद आप इसको पी लीजिए, ठीक है। और ऊपर से एक घंटे तो कुछ खाइए पिए नहीं, चिकने चुपड़े पदार्थों से बचाव रखना है। यही विधि आपको सुबह को भिगो दें और रात्रि में खाना खाने के आधे घंटे बाद आप अंतिम भोजन के रूप में इस उदुम्बरादि पेय को ले सकते हैं। बड़ा लाभकारी है, आप इसको लें। जिन लोगों को शुगर की प्रॉब्लम है वो इसमें शहद के स्थान पर थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं, ठीक है। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सबका भला हो। सबका भला होगा तो संभावना हमारे आपके भले की ही भी होगी। जो दूसरों का भला नहीं सोचता है उसका भला कभी नहीं हो सकता है। कितना भी चालाक चतुर हो, कितना भी बेईमान हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसको अपनाइए। कई सारे लोग श्वास संबंधित पीड़ा से परेशान हैं, शुगर से परेशान हैं, वो लोग भी ले सकते हैं। अब जाड़ा चल रहा है, ठंड चल रहा है, तो बहुत सारे लोगों को कफ बढ़ जाता है, ये सब दिक्कतें बढ़ जाती हैं, वो सब खत्म हो जाएगा। किसी को फेफड़ों की टीबी जैसी होती है तो वो भी शांत हो जाएगी। किसी के लिए वायरस चल रहा है तो उसमें भी ये लाभ करेगा। वायरस का जो इन्फेक्शन है वो जल्दी हावी नहीं होने देगा आपके ऊपर। समझ रहे हैं ना आप लोग? एक बार लीजिए, माताएं बहनें लें, सभी लोग लें, बालिकाएं लें, मासिक धर्म संबंधी, पेट संबंधी, हृदय संबंधी, किडनी संबंधी, लीवर संबंधित और गर्भाशय संबंधित ये समस्त दिक्कतों को पेशाब और लैट्रिन के माध्यम से दूर कर देगा। हार्ट अटैक जिन्हें पड़ चुका है या फिर जिनके डॉक्टरों ने सलाह दिया है पेट बढ़ने से जिनका हार्ट सिकुड़ रहा है, है ना, स्टेंट डलवाने के लिए कह रहे हैं, आप पहले आप कम से कम चालीस दिन ये लेकर के देखें, फिर आप हमें बताएं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। ओम शांति, ओम क्रांति। भले ही चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, आपकी स्वेच्छा, किंतु अच्छी वीडियो को ज़रूर आगे बढ़ाएं। ओम शांति, ओम क्रांति।